नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टमेंट में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। बोनस डिक्लेयर कर दिया है, धमाका यहाँ पे हो गया है, शेयर होल्डर की लॉटरी लगने वाली है। एक Debt Free शेयर जिसने कि 5000 परसेंटेज तक के रिटर्न दिए हैं। अगर आप लोगों ने 1 March या उससे पहले ख़रीदा तो आपके शेयर जो हैं Double हो जाएंगे। तो ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ये होने वाली है। वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा, एक बार डिस्क्लेमर को रीड आउट कर लीजिएगा। तो बोनस होता क्या है ये भी आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ यहाँ पे एक्स डेट, रिकॉर्ड डेट और कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर की यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में 3 लिंक दिए गए हैं, Upstox, Zerodha and Angel Broking. तीनों के तीनों डिस्काउंट ब्रोकर हैं। अगर आप लोग इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आप लोगों से चार्ज किए जाते हैं। डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए आप लोगों से कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, यानी कि जीरो चार्जेस लिए जाते हैं। तीनों के जो प्लेटफॉर्म हैं वो यूज़र फ्रेंडली हैं और तीनों के तीनों ये जो प्लेटफॉर्म हैं इनके काफ़ी यूज़र फ्रेंडली हैं। तो तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें Upstox, Zerodha and Angel Broking की सर्विसेज। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि बोनस होता क्या है। तो bonus shares are additional shares, यानी कि ये एडिशनल शेयर्स होते हैं given to the current share holders. अब किसको दिए जाते हैं ये? करंट शेयर होल्डर, और उसके लिए एक रिकॉर्ड डेट फिक्स की जाती है और उस दिन ये पता लगाया जाता है कि हाँ किस किस के पास इस पर्टिकुलर कंपनी के शेयर हैं, और वो कंपनी उन्हीं शेयर होल्डर को अपने बोनस शेयर देती है जिनके पास उस पर्टिकुलर डेट के दिन उस कंपनी के शेयर हों, विदाउट एनी एडिशनल कॉस्ट। यानी कि बोनस शेयर करंट शेयर होल्डर को दिए जाते हैं बिना किसी एडिशनल कॉस्ट के, based upon the number of shares that a share holder owns. मतलब किस पे बेस, एक जिस शेयर होल्डर के पास कितने शेयर हैं उस पे बेस बोनस शेयर किसी करंट शेयर होल्डर को दिए जाते हैं। These are companies accumulated earnings, मतलब ये कंपनी की एक्यूमुलेटेड अर्निंग्स होती हैं which are not given out in the form of dividends, यानी कि डिविडेंड्स भी कंपनियां देती हैं, लेकिन ये वो अर्निंग्स होती हैं जो कि डिविडेंड की फॉर्म्स में नहीं दिए जाते हैं, but are converted into free shares, और कन्वर्ट किए कर दिए जाते हैं फ्री शेयर्स में। यानी कि कंपनियाँ डिविडेंड के फॉर्म में अपनी अर्निंग ना दे के बोनस देती हैं। अब one is to one bonus का मतलब क्या होता है ये भी आप लोगों को बता दूं। वन इज टू वन का मतलब होता है एक बोनस शेयर आप लोगों को मिलेगा अगर आपके पास कंपनी का एक शेयर है तो। अगर वन इज टू टू अगर लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये होता है कि कंपनी का एक बोनस शेयर आप लोगों को मिलेगा अगर आप लोगों के पास कंपनी के दो शेयर हैं तो। ये तो सिंपल लॉजिक हुआ। साथ ही साथ एक चीज़ होती है, जब कंपनी का बोनस मिलता है suppose at one is to one के रेशियो में और मार्केट प्राइस चल रहा है कंपनी का पाँच सौ रुपये पर शेयर, तो अगर आपके पास कंपनी का एक शेयर है तो एक फ्री में मिल जाएगा और कितने हो जाएंगे टोटल, दो हो जाएंगे। लेकिन उसी टाइम क्या होगा, जो ये पाँच सौ रुपये का मार्केट प्राइस था कंपनी का, ये भी गिर के रिकॉर्ड डेट के दिन ढाई सौ रुपये का हो जाएगा, यानी कि सेम रेशियो में मार्केट प्राइस भी डिक्रीज़ हो जाता है। तो ये तो रही बोनस के बारे में इन्फॉर्मेशन। अब जिस कंपनी के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, क्विंट डिजिटल। जी हाँ दोस्तों, Quint digital media limited company का काम है। अब कंपनी के नाम से ही आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं डिजिटल मीडिया, यानी कि डिजिटल मीडिया सेक्टर में ये कंपनी काम करती है। इनकी मैगज़ीन्स आती हैं, इनके बड़े-बड़े पोस्ट भी आप लोगों ने कई बार गूगल में पढ़े होंगे, न्यूज़ नोटिफिकेशन में आते हैं। तो ये कंपनी डिजिटल कंटेंट यानी कि डिजिटल मीडिया में काम करने वाली कंपनी है। Quint digital media is engaged in the operation of other websites that act as portals to the internet, यानी कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना जो कि दूसरों को एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, यानी कि डिजिटल प्लेटफॉर्म ये अदर कंपनीज को प्रोवाइड करती है। मेनली ये एक मेनली ये मान लीजिए ये एक ऐसी कंपनी है जो कि सोशल मीडिया या न्यूज़पेपर इन सबको होस्ट करती है। साथ ही साथ अगर कंपनी का यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन देखा जाए तो 644 करोड़ रुपए का है, यानी कि छोटी सी ये कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी, और बोनस इसने दिया है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो 350 का बहुत हाई है क्योंकि कंपनी का ईपीएस काफ़ी कम है। और जिस दिन से बोनस की घोषणा हुई थी कि वन इस टू वन का बोनस मिलेगा, शेयर में अच्छी खासी रैली भी देखने के लिए मिली है। वहीं अगर डेट की बात करें तो कंपनी पे जीरो डेट है, जीरो डेट वाली कंपनी है और कैश इक्विवेलेंट ऑलमोस्ट 29 करोड़ रुपीस के हैं। तो कंपनी में कैश अच्छे खासे हैं। प्रमोटर होल्डिंग 53% है, ईपीएस डेढ़ प्रतिशत के करीब, रिटर्न ऑन इक्विटी नेगेटिव में है। तो शेयर ये अच्छा खासा है। प्रमोटर की होल्डिंग जैसे कि पहले ही आप लोगों को बताई, पब्लिक के पास 37% की शेयर होल्डिंग है और FII के पास यहाँ पे देखा जाए तो 10%। अब एक चीज़ तो यहाँ पे सोचने वाली है कि FII ने यहाँ पे ऑलमोस्ट 10% के शेयर अपने पास बना रखे हैं और एक छोटी सी कंपनी में FII की होल्डिंग हमें एटलीस्ट स्टडी तो करना चाहिए कि ऐसा क्या है कि यहाँ पे FII ने जो है इन्वेस्टमेंट कर रखा है। वहीं स्टॉक के रिटर्न्स की बात आप लोगों के साथ करूं, मैं हमेशा लॉन्ग टर्म के returns at least three years and above की बात ही करूंगा हमेशा। दो हज़ार दो सौ इक्यानवे प्रतिशत के रिटर्न कंपनी ने दिए, तो ऑलमोस्ट 22 टाइम्स कर दिया अपने शेयर होल्डर के पैसों को मात्र तीन सालों में, बहुत बड़ी बात है। और चार सालों की अगर आप लोग बात करें तो चार हज़ार नौ सौ आठ प्रतिशत, और इसीलिए मैंने कहा था अप्रॉक्सीमेटली पाँच हज़ार प्रतिशत मैंने लिख दिया था। तो ये देख लीजिए कि कितने टाइम, 49 टाइम्स अपने शेयर होल्डर के पैसों को कर दिया है। अगर किसी इन्वेस्टर ने इस कंपनी में मात्र एक लाख रुपए लगाए होते चार साल पहले तो इस कम वो कंपनी के शेयर ये जो है कितने बन गई होते टोटल वैल्यू 49 लाख रुपीज़, बहुत बड़ा अमाउंट। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ बहुत बड़ा प्रॉफिट बनाने वाली ये कंपनी अपने शेयर होल्डर को इसने माला माल किया है। क्विंट डिजिटल मीडिया कंपनी का नाम है। पाँच सौ अट्ठासी रुपये करंट मार्केट प्राइस चल रहा है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और ये देख लीजिए penny share से कितना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस इसने दिया है। मात्र 2016 में ग्यारह रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था और आज की डेट में पूरे आसमान की तरफ बढ़ता हुआ चला जा रहा है पाँच सौ अट्ठासी रुपये। अब मैं इस कंपनी के बोनस की डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। पहले तो ये बता दूं, ये देख लीजिए इनका द क्विंट का लोगो है, बीएसई को ओनली बीएसई के ऊपर ये कंपनी मिलेगी आप लोगों को। तो ये बता देता हूँ, जब इन्होंने डिक्लेयर किया था कि वन इस टू वन का बोनस, तो ये देख लीजिए issuance of fully paid up bonus shares in the ratio of one equity shares for every one equity shares held on the record date, यानी कि रिकॉर्ड डेट के दिन जिस भी शेयर के पास, शेयर होल्डर के पास एक शेयर होगा उसको एक फ्री में मिलेगा। ये घोषणा बहुत पहले हो गई थी, लगभग ये देख लीजिए जनवरी 20 को, ये पहले ही आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बता दिया गया था। अब जो दूसरी इन्फॉर्मेशन है जो कि कंपनी ने अभी लेटेस्ट दी है, तो ये देख लीजिए द क्विंट 19 फरवरी की ये घोषणा है और बीएसई को लिखा गया है। क्यों? क्योंकि केवल बीएसई के ऊपर ही ये कंपनी लिस्टेड है। अब रिकॉर्ड डेट, मैंने क्या कहा था, रिकॉर्ड डेट के दिन शेयर आपके डीमैट अकाउंट में होना चाहिए, तभी जाके आप लोगों को बोनस का फ़ायदा होगा, लॉटरी आप लोगों की लगेगी। तो मार्च 3 तारीख को इन्होंने रिकॉर्ड डेट रखी है, तो एक्स डेट कब होगी? एक्स डेट हो जाएगी 2 मार्च के दिन। और आप लोगों को एटलीस्ट ये शेयर ले कब लेना है, 1 मार्च या उससे पहले। और इसीलिए आपको काफ़ी एडवांस में इंफॉर्मेशन दी जा रही है, जिससे कि आप लोगों को अगर बोनस का फ़ायदा लेना है तो पोजीशन आप लोग बना सकें। लेकिन ख़रीदने न खरीदने का डिसीजन ये पता ही आप लोगों का ही होगा, हम लोगों का काम है आप लोगों तक नई नई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन लाना। तो रिकॉर्ड डेट है 3 मार्च, एक्स डेट हो जाएगी 2 मार्च, और एटलीस्ट 1 मार्च या उससे पहले आप लोग खरीद लेंगे तो आप लोग बोनस को एंजॉय यहाँ पे कर सकते हैं। तो ज़बरदस्त bonus one is to one का बोनस यहाँ पे कंपनी ने डिक्लेयर किया, उसके रिकॉर्ड डेट भी आप लोगों को मैंने बता ही दी है। और 1 मार्च या उससे पहले अगर ले लिया तो आपके शेयर जो हैं यहाँ पे डबल हो जाएंगे। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में 3 link, Upstox, Zerodha and Angel Broking, इन तीनों के लिंक दिए गए हैं। तीनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें तीनों की सर्विसेज। साथ ही साथ अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर आप लोगों से चार्ज किए जाते हैं और डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। एक चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि Share Market की लेटेस्ट अपडेट इस चैनल के आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी और हम लोगों को इनकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे VIDEOS बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।